हेलो दोस्तों, आपका हमारे चैनल Cook Veg Food में स्वागत है। आज हम लेकर आए हैं बच्चों के लिए बहुत ही स्पेशल मंचूरियन की रेसिपी। ये खाने में बहुत ही टेस्टी और यमी है। ये बच्चों के साथ साथ बड़ों को भी बहुत पसंद आने वाला है। यदि आप पनीर मंचूरियन और वेज मंचूरियन खा चुके हैं तो इसको एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए बनाते हैं। तो इस मंचूरियन को बनाने के लिए हमें मैगी चाहिए। तो यहाँ पर हमने चार पीस वाला पैक लिया है, क्योंकि इस पैकेट से हम दो रेसिपी बनाने वाले हैं, इसीलिए हमने चार पीस वाला पैक लिया है। यदि आप सिर्फ मंचूरियन बना रहे हो तो दो पीस का पैक काफ़ी है। इसको हम प्लेट में निकाल लेंगे और मसाले को हम अलग कर देंगे अभी। अब इनको हमें क्रश कर लेना है। तो हाथों से इस तरह से हम इसको अच्छे से तोड़ लेंगे। इसका हम चूरा बना लेंगे एकदम बारीक। इस तरह से हमने चूरा बना लिया है। अब इसमें से थोड़ा सा चूरा हम अलग कर लेंगे, इसका हम बाद में यूज़ करेंगे। तो एक पैक के करीब का चूरा हम निकाल लेंगे इस तरह से और इसको भी हम साइड में रखते हैं। और बाकी जो मैगी है इसको हम बॉईल कर लेते हैं। इसको बॉईल करने में भी दो मिनट लगेगा, ज़्यादा समय नहीं लगता है। तो पानी हमने पहले ही गर्म होने के लिए रख दिया है और मैगी डाल करके इसको हम बॉईल कर लेंगे। ये देखिए बढ़िया से मैगी हमारी बॉईल हो गई है और इसके पानी को स्ट्रेन कर लेना है। तो इस तरह से जाली वाले बर्तन में इसको हम निकाल लेंगे और इसको ठंडा कर लेंगे। पाँच से दस मिनट के अंदर ये ठंडी हो जाएगी। उसके बाद इस तरह से बाउल में इसको हम पलट लेंगे, क्योंकि इसमें हम मसाले मिलाने वाले हैं। तो इस तरह से बड़े बाउल में हम पलटेंगे मैगी को। अब इसमें हम मिलाएंगे कुछ वेजीज। तो यहाँ पर हमने ले ली है एक बारीक कटी हुई गाजर और साथ ही इसमें मिला देंगे एक बारीक कटी हुई शिमला मिर्च और एक बारीक कटी हुई प्याज हम यहाँ पर मिला देंगे। यदि आपके पास पत्ता गोभी है तो वो भी आप यहाँ पर मिला सकते हैं। एक चम्मच मिला देंगे बारीक कटी हुई हरी मिर्च, आधा चम्मच ले लेंगे काली मिर्च का पाउडर और आधा चम्मच नमक लेंगे और साथ ही इसमें हम मिला देंगे कटा हुआ हरा धनिया। अब यहाँ पर हम लेंगे चार से पाँच चम्मच कॉर्नफ्लावर। कॉर्नफ्लावर ना हो तो आप इसकी जगह पर अरारोट ले सकते हैं। और दो चम्मच मिलाएंगे इसमें डार्क सोया सॉस, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। और दो ही चम्मच इसमें हम मिलाएंगे टोमेटो केचप। अब इनको हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो इस तरह से बढ़िया से इसको हम मिक्स कर लेंगे। और यहाँ पर थोड़ा सा कॉर्नफ्लावर कम लग रहा है तो एक चम्मच के करीब और कॉर्नफ्लावर इसमें हमने मिला दिया है और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब। और ये देखिए बढ़िया से इसको हमने मिक्स कर लिया है। इससे हम बनाने वाले हैं दो रेसिपी। तो हाथों को धो लेंगे और उसके बाद इस तरह से हाथों को हल्का सा गीला करके इसकी हम बॉल बना लेंगे। नींबू के साइज़ की हम बॉल बना लेंगे, क्योंकि अभी हम बनाने वाले हैं maggi pakoda. तो इस तरह से हम इसकी बॉल बना करके जो सूखी मैगी हमने बचा करके रखी थी उसकी लेयर लगा देंगे इस तरह से और हथेलियों से इस तरह से गोल गोल घुमा देंगे जिससे कि अच्छे से चिपक जाए। इसी तरह से बाकी बॉल भी हम तैयार कर लेंगे। जितने पकौड़े आपको बनाने हो मैगी के उतने बना सकते हैं। तो यहाँ पर हमने आठ से दस पकौड़े बनाए हैं मैगी के और इनको हाई फ्लेम पर फ्राई कर लेंगे। बच्चों को बहुत पसंद आएंगी ये रेसिपी, ज़रूर बना करके देखिएगा एक बार।
ये देखिए, बढ़िया से कलर आने लगा है। फ्लेम को हाई ही रखेंगे, लो या मीडियम नहीं रखेंगे, हाई फ्लेम पर इनको अच्छे से फ्राई कर लेंगे। ये देखिए, बढ़िया से कलर आ गया है। अब इनको हम निकाल लेंगे। बच्चों की डिमांड पर इनको हमने बनाया है, उनको बहुत पसंद आए हैं। इसी तरह से सभी बॉल को हम निकाल लेंगे। अब ऑयल में हम मंचूरियन के लिए बॉल फ्राई करेंगे तो हमने छोटे साइज़ की बॉल बनाई है और इसमें हमने बिल्कुल भी सूखी मैगी की लेयर नहीं लगाई है। इसी तरह से सादा बॉल बनाई है छोटी छोटी इनको भी हम फ्राई कर लेंगे क्योंकि मंचूरियन जब बनाएँगे तो उसमें छोटी बॉल ही बनाएँगे, बड़ी नहीं। इस तरह से इनको भी हमें फ्राई कर लेना है हाई फ्लेम पर। बहुत ही बढ़िया बॉल बनती हैं ये। इनको भी हम गोल्डन कलर आने तक अच्छे से फ्राई कर लेंगे। ये देखिए बढ़िया से कलर आ गया है, इनको हम निकाल लेंगे। एकदम परफेक्ट बॉल बनी है हमारी Maggi Manchurian के लिए। इसी तरह से हम सभी बॉल को निकाल लेंगे। ये देखिए मंचूरियन की बॉल तैयार हो गई हैं। अब चलिए बनाते हैं मंचूरियन। तो कढ़ाई में हम डालेंगे दो चम्मच के करीब ऑयल। ऑयल गर्म हो जाए तो डाल देंगे चार से पाँच कलियाँ लहसुन की बारीक कटी हुई। इसको हल्का सा सौटे कर लेंगे और डाल देंगे आधी प्याज बारीक कटी हुई और साथ ही डाल देंगे आधी शिमला मिर्च, दो चम्मच के करीब है ये, और दो चम्मच ही डाल देंगे बारीक कटी हुई गाजर। इनका क्रंच ख़त्म ना हो तो इनको हाई फ्लेम पर हम सौटे करेंगे इसी तरह से। अब इसमें हम डालेंगे दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च और इसको भी अच्छे से चला लेंगे इस तरह से। फ्लेम को हाई ही रखेंगे यहाँ पर। अब इसमें हम मिला देंगे चौथाई चम्मच के करीब नमक। नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग मिलाएँ, इसलिए थोड़ा सा कम मिलाएँ। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे, क्योंकि यहाँ पर हम सॉसेस भी मिलाएँगे तो उसमें भी नमक होता है। इससे सब्ज़ियाँ भी अच्छे से गल जाएँगी। अब मिला देंगे एक चम्मच वाइट विनेगर, जिसको सफ़ेद सिरका भी बोलते हैं, और दो चम्मच मिलाएँगे डार्क सोया सॉस और तीन चम्मच टोमेटो केचप। आप इसकी जगह पर टोमेटो सॉस भी ले सकते हैं और एक चम्मच ले लेंगे चिली सॉस, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अब इसमें हम मिला देंगे चौथाई चम्मच से भी कम काली मिर्च का पाउडर और इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। मंचूरियन में ब्लैक पेपर ज़रूर डालते हैं, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अब यहाँ पर हम ले लेंगे एक बाउल में एक छोटा चम्मच कॉर्नफ्लावर और एक कप पानी डाल करके इसका पतला घोल बना लेंगे। इस तरह से ज़्यादा कॉर्नफ्लावर नहीं मिलाएँगे, एक छोटा चम्मच ही मिलाएँगे। इस तरह से घोल बना करके हम डायरेक्ट ग्रेवी में डालेंगे, क्योंकि हम ये थोड़ा सा ग्रेवी वाला बना रहे हैं तो यहाँ पर हमने आधा कप पानी और मिला दिया है। थोड़ा कम लगे पानी तो आप इसमें दो कप के करीब पानी मिला सकते हैं। और इसको हमें अच्छे से बॉयल आने देना है तो अच्छे से बॉयल आ गया है ग्रेवी में। इस तरह से बॉयल आना ज़रूरी है, ये अच्छे से पक गया है। अब जो बॉल हमने बनाई है मैगी की, वो इसमें हम डाल देंगे और इसको अच्छे से पका लेंगे करीब दो मिनट, इससे ज़्यादा नहीं, दो मिनट ही इसको हम इसी तरह से चला करके पका लेंगे। बॉल बहुत बढ़िया सॉफ्ट हो जाएँगे और इनके अंदर जूस भी बहुत अच्छे से भर जाएगा, जो खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगा, यमी लगेगा एकदम। ये देखिए बन करके तैयार हो गया है हमारा Maggi Manchurian. अब चलते हैं, कर लेंगे प्लेटिंग।
और ये देखिए, एकदम जूसी मंचूरियन बन करके हमारा तैयार हुआ है। आपको यदि पसंद हो तो ड्राई मंचूरियन भी बना सकते हैं, पर जो टेस्ट ग्रेवी वाले में है वो ड्राई में नहीं आता है। आप Maggi Manchurian को ऐसे ही सर्व कर सकते हैं या फिर नूडल्स के साथ, दोनों में ही बहुत ही टेस्टी लगेगा क्योंकि ये थोड़ा सा ग्रेवी वाला है। और ये लीजिए, हमारा Maggi Manchurian बन करके तैयार हो गया है। अब आप इसको देखिए, ये कितना सॉफ्ट बना है, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही यमी हमारा Maggi Manchurian बन करके तैयार हुआ है। ज़रूर बना करके देखिएगा, बच्चों को बहुत ही पसंद आएगा क्योंकि एक ही तरह की मैगी खा करके बोर हो गए हैं, तो ये बहुत ही बढ़िया चेंज है। तो Maggi Manchurian बन करके हो गया है तैयार। अब चलते हैं मैगी पकौड़े देख लेंगे और इनको हम गरम-गरम ही सर्व करेंगे। एक बाउल में इनको हम डाल लेंगे और इसमें हम मिलाएंगे मसाला। जो मैगी की पैकेट में टेस्ट मेकर निकलता है वही एक पैकेट यहाँ पर हम डाल देंगे। इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है खाने में, बहुत ही स्वादिष्ट लगेंगे ये। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे इस तरह से, गरम-गरम में बहुत ही बढ़िया लगेंगे ये। और इनको भी हम प्लेट में निकाल लेंगे और इनको केचप के साथ सर्व कीजिए, बहुत ही पसंद आएंगे बच्चों को। बहुत ही बढ़िया हमारे मैगी पकौड़े बन करके तैयार हुए हैं। ये देखिए, अंदर से एकदम सॉफ्ट हैं और बाहर से एकदम क्रिस्पी बने हैं। तो आपको हमारी मैगी की दोनों रेसिपी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। अपना कीमती समय देने के लिए thank you.